स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। South east central railway Bilaspur की तरफ से आईटीआई पास आउट 18 ट्रेड्स के लिए 500 से ज़्यादा पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई थी 2023 के लिए, जिसकी की form apprenticeship India dot G O V dot in की वेबसाइट पे ऑफिशियली भरे जाने थे ऑनलाइन मोड में। तो उस टाइम पे जब ये वैकेंसी आई थी तो इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो पोर्टल पे अपडेट नहीं हुई थी, बट फिर भी हमने वीडियो अप्लाई करने का वीडियो बना दिया था। आप सभी ने जिनका ट्रेड अवेलेबल था अप्लाई भी किया होगा, बट अभी करंट में इसमें कई सारे अपडेट हुए हैं पोर्टल पे। तो अगर आप सब ने उस टाइम पे पुरानी डेट पे अप्लाई किया था तो अभी करंट में लॉगिन करके आपको इस नई वाली जो डेट या नया जो अपडेट आया है इस पर भी आपको अप्लाई कर देना चाहिए, क्योंकि कई सारे कैंडिडेट्स जब अप्लाई करने जा रहे थे तो उसमें ये शो हो रहा था आपने पहले से अप्लाई किया हुआ है, क्योंकि वो प्रीवियस ओपनिंग ही यहाँ पे शो हो रही थी। काफ़ी थोड़ा स्लो रहते हैं डिपार्टमेंट्स, डेट इतना टाइम से निकली हुई थी, 3 मई से 4 मई से फॉर्म भरे जा रहे थे, बट उसे अपडेट करने में इन्हें कम से कम 2 हफ्ते का टाइम यहाँ पे लग चुका है। तो फिलहाल जो लास्ट डेट है अप्लाई करने को 3 जून 2023 तक है। तो अगर आप सभी ने अभी अप्लाई नहीं किया, अप्लाई कर भी दिया है, तो दोबारा लॉगिन करके इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं नई अपडेटेड डेट पे। वैकेंसी एक बार आप लोग देख लीजिएगा, कारपेंटर से लेके कोपा बाकी सभी की वैकेंसीज हैं। कुछ वैकेंसी इसमें ऐसी हैं जिसमें कि ट्रेड तो शो किया गया, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे आरएसी, लेकिन वैकेंसी टोटल कितनी सभी जगहों पे 0, फिर भी इसे शो किया गया। क्यों किया गया वो शायद रेलवे ही होगा, ठीक है। इसी तरह से आप यहाँ देखेंगे एक और ऐसी वैकेंसी है, आरएसी का 0 था एंड I think हाँ एक और आप यहाँ देख सकते हैं गैस कटर, ये भी यहाँ पे टोटल 0 था। मीन्स 18 में से टोटल ओपनिंग कितनी बची, 16 बची। अब इस 16 में स्टेनो हिंदी आपका और स्टेनो इंग्लिश तो अलग अलग है ही। तो यहाँ देखते हैं अब चलिए ओपनिंग वहाँ पे कितना शो कर रहा है Official Website पे और आप लोग कैसे अप्लाई कर पाएंगे आसानी से लॉगिन करके अपने मोबाइल फ़ोन से, और क्या आपको वहाँ पे सर्च करना होगा, ये सब कुछ यहाँ पे हम लोग देखेंगे पूरा डिटेल में। तो अप्लाई करने के लिए आपको लॉगिन करना है। सबसे पहले आके किस पे, apprenticeship India dot G O V dot in की Official Website पे आपको आना है और आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, जो कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। अगर आप पुराना पेज ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह से दिखेगा। आपको क्या करना है, एक बार इसको लेटेस्ट जो वेबसाइट है वो जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ देखेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। थोड़ा सा इसमें चेंजेज हुए हैं। लॉगिन या रजिस्टर पे आपको यहाँ क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखेंगे एक ऑप्शन आएगा कैंडिडेट, यहाँ एस्टेब्लिशमेंट, यहाँ थर्ड पार्टी, इस तरह से। तो आपको क्लिक करना है कैंडिडेट पे। ये भी पोर्टल थोड़ा सा चेंज हुआ है। लॉगिन एज अ कैंडिडेट, आप क्या करेंगे, यहाँ अपनी ईमेल आईडी इंटर करेंगे। इसके बाद आपको एक ओटीपी आएगा मोबाइल नंबर पे, उसे आपको वेरीफाई करना होगा। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे आपके एक ऑफिशियल जो आपका मोबाइल नंबर है रजिस्टर्ड, उस पर एक ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। लॉगिन होने के बाद आपको क्या करना है, इस 3 लाइन पे क्लिक करना और अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से अपॉर्चुनिटी यहाँ सर्च होगी। अब देखिए इसमें एस्टेब्लिशमेंट सर्च करने का दो तरीका हम आपको बताएंगे। एक तो आप क्या करेंगे, Establishment Code एक आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप उसको डायरेक्ट टाइप करके इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद बाहर कहीं क्लिक कर देंगे तो शो हो जाएगा। या दूसरा एक है, यहाँ पे आप सर्च कीजिए इस तरह से सीनियर डिविजनल, ठीक है, और इसमें फिर आपको SECR का जो पैनल दिखेगा ना, वहाँ आपको जाना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा आपका लेंदी प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। अगर इस तरह से आप करते हैं, अभी जैसे यहाँ देखेंगे, यहाँ देख रहे हैं senior divisional personnel officer south east central railway Bilaspur है। इसको एक बार क्लिक करके देखते हैं कि इसमें क्या अपॉर्चुनिटी शो होती है या नहीं। अगर आप यहाँ देखते हैं तो नो अपॉर्चुनिटी फाउंड दिखा रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने दूसरे वाले तरीके पे चलेंगे जो है उसे टाइप करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ क्या करेंगे, जो Establishment Code है इसे जिस आप यहाँ पे लिख देंगे एक बार। इसके बाद क्या करिए, कहीं बाहर क्लिक कर दीजिए। फिर से आप जब यहाँ क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ दिखेगा senior divisional personnel officer south east central railway Bilaspur. इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको टोटल सत्रह अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे दिख रही हैं। टोटल सत्रह अपॉर्चुनिटीज़ में अगर आप डेट देखेंगे यहाँ पे, तो ये देखिए अट्ठारह मई 2023 को ये अपडेट किया गया है यहाँ पे स्टेनोग्राफर इंग्लिश का। इसी तरह स्टेनो हिंदी भी अट्ठारह मई को, इलेक्ट्रीशियन नहीं शो हो रहा था वो भी आप देखिए सत्रह मई को यहाँ पे अपडेट किया गया है। इस ड्यूरेशन पे मत जाइएगा, तेईस मंथ, ये एक्चुअल में सबका एक साल ही रहेगा। कोपा भी यहाँ आप देख सकते हैं सत्रह मई को अपडेट हुआ है, फिटर भी पंद्रह मई को है, स्टेनो हिंदी दो बार हो गया एक्चुअल में। स्टेनो हिंदी आप देखेंगे ऊपर भी है, स्टेनो हिंदी नीचे भी है। अब इसका मतलब क्या है, तो इसमें क्या है, स्टेनो हिंदी और इंग्लिश की दो दो लोकेशन पे वैकेंसीज थी, इस वजह से उसको यहाँ पे दो बार ऐड किया गया है आपका। लेकिन मेरिट के हिसाब से जब सेलेक्ट होंगे आप तो अलग अलग आपकी उसमें पोस्टिंग हो जाएगी। आप दोनों में चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से अप्लाई कर दीजिएगा। आप जो भी आपका ट्रेड हो, जैसे मान लीजिए आपका ट्रेड अगर टर्नर है, इसमें आप क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे आएगा DRM office complex near railway station, इसमें ओके कर देंगे, आपका फॉर्म जो है अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपका जो जैसे स्टेनो में चलते हैं, स्टेनो का क्या था कि दो लोकेशन पे वैकेंसी थी, वहाँ देखिए दोनों लोकेशन अलग अलग शो होती है या नहीं, उसको भी एक बार हम लोग यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं। जैसे स्टेनो हिंदी पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ भी एक डीआरएम ऑफिस कॉम्प्लेक्स नियर यही है। दूसरा स्टेनो हिंदी जो ऊपर वाला है उसमें भी एक बार जस्ट देख लेते हैं, इससे आपको कोई डाउट ना रहे। इसमें भी डीआरएम ऑफिस कॉम्प्लेक्स वही है। तो स्टेनो हिंदी दोनों सेम है, आप जिसमें चाहें अप्लाई कर सकते हैं, आपका इसमें जो है कंसीडर किया जाएगा। यही प्रोसेस है अप्लाई करने का, सिंपली आप अपने मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक और कंडीशन है, जैसे जो कैटेगरी आपकी हो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस हो तो आपने पोर्टल पे अपडेट की है एससी, बट ईडब्ल्यूएस क्या है, यहाँ पोर्टल पे अपडेट करने का ऑप्शन नहीं आता है। तो ऐसे कैंडिडेट जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको नोटिफिकेशन में स्पेशली कहा गया है कि ऐसे सभी कैंडिडेट अपना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जो है सेपरेटली ला के ऑफिस में जमा कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा ना, if the option of EWS या ex serviceman is not available on the portal then apply on the portal from your actual category, जो आपकी कैटेगरी उसमें आप अप्लाई कीजिए और सेंड या सबमिट कर दीजिए ईडब्ल्यूएस या एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट, ठीक है, फिजिकली टू this office. आप सेंड या सबमिट कर सकते हैं उसे कहाँ पे, ऑफिस में जाके, जो इनका SECR का ऑफिस है यहाँ पे, assistant personnel officer, senior divisional officer Bilaspur, वहाँ आप ले जाके मंडे टू फ्राइडे इन नंबर्स पे आप कॉल भी कर सकते हैं और वहाँ पे ले जाके जमा कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस आपका मेरिट बेसिस पे रहेगा, आप सबको पता है। तीन जून लास्ट डेट है, उससे पहले पहले आप सभी लोग क्या करिए, फॉर्म को फिलअप कर दीजिए। बाकी कमेंट सेक्शन में बताइएगा किसने किसने फॉर्म भर दिया है SECR Bilaspur railway का, क्योंकि रेलवे अप्रेंटिस का सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर किसी को मिलता है तो आईटीआई कैंडिडेट्स को मिलता है। इसी एक डिपार्टमेंट में लेवल वन की पोस्ट पे आपको बीस परसेंट का सीधे सीधे कोटा मिल जाता है, साथ में आपको जो है पीईटी में छूट मिल जाती है एंड वन थर्ड का आपको वेटेज भी मिल जाता है सीबीटी एग्जामिनेशन में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। कोई भी और डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा एंड साथ में प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा एंड हमारे साथ आप टेलीग्राम पे भी जरूर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे सभी तरह की अपडेट व इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना।